चलिए बाबा आज हम शुरू करेंगे Job Work का chapter. Yes sir, Job Work का चैप्टर शुरू करते हैं। Job Work का चैप्टर का एक क्विक लिंकिंग दीजिए सर। यस बाबा, लिंकिंग ले लीजिए। हमने शुरू किया था सीखना गुड्स और सर्विसेज से। गुड्स और सर्विस अगर सप्लाई करोगे तो सप्लाई या तो होगा इंटरस्टेट सप्लाई या होगा intrastate supply. Interstate supply I GST levy हो जाएगा, intrastate supply C GST levy हो जाएगा। एक बार जीएसटी लेवी हो गया तो it has to be collected and paid by a taxable person. Sir calculate, अब क्या करेगा, अब जीएसटी कैलकुलेट करेगा। GST is equal to value of supply into rate of tax. एक बार वैल्यू मालूम चल गया तो tax invoice, credit note, debit note. Sir एक बार टैक्स इनवॉइस रेज हो गया, उसके बाद नेक्स्ट होगा sir accounts and records maintain करेंगे और उसके बाद सर आप गुड्स भेज दोगे अदर पर्सन को with the help of a e way bill. Sir आ गया अब लायबिलिटी, लायबिलिटी आ गया तो यूज कर लिया इनपुट टैक्स क्रेडिट। अब सुनिए, जब आप chapter of input tax credit पढ़ते हो तो आप पढ़ते हो सेक्शन नंबर 16, सेक्शन नंबर 17, सेक्शन नंबर 18। अब इनपुट टैक्स क्रेडिट का अटैच्ड एक चैप्टर है जिसको बोलते हैं Job Work का chapter. Job work chapter section number 19 में Job Work रिलेटेड डिस्कशन है। सेक्शन नंबर 19 बोलता है जब भी आप गुड्स लाए हो और Job Work के लिए भेज रहे हो तो आप इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकते हो, लेकिन आपको गुड्स 3 साल में वापस लेके आने हैं, वो बोला गया सेक्शन नंबर 19 में। सर अब जब गुड्स भेजोगे तो क्या प्रोसीजर से भेजना पड़ेगा ताकि आईटीसी मिल जाए और उसको भेजने पे जीएसटी नहीं देना पड़े, उसके लिए 143 सेक्शन नंबर 143 प्रोसीजर्स के बारे में बताता है। सेक्शन नंबर 143 बोलता है कि जब आप गुड्स भेज रहे हो उसको सप्लाई नहीं मानेंगे, लेकिन भेजने के समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है, कैसे भेजना है, उसके बारे में सेक्शन नंबर 143 बोलता है। बिसाइड्स दिस एक रूल भी आता है, रूल नंबर 45 इस चैप्टर में। चलिए बाबा शुरू करते हैं Job Work का चैप्टर। फॉर एन एग्जाम्पल ये एक प्रिंसिपल है, ये प्रिंसिपल सर पहले आप मेरे को ये बता दीजिए चैप्टर ए ग्रेडेड है बी ग्रेडेड है? बाबा बी ग्रेडेड है, बी ग्रेडेड बी प्लस बोलूंगा क्योंकि इस बार एक छोटा सा अमेंडमेंट है, हो सकता है एक छोटा सा 2 मार्क का क्वेश्चन या 4 मार्क का क्वेश्चन या 6 मार्क का क्वेश्चन भी पूछ ले, तो आपको ये चैप्टर अच्छा से पढ़ के जाना। बी ग्रेडेड बी प्लस है ये, ठीक है सर। चलिए नेक्स्ट Job Work. सर पहला बात तो Job Work क्या होता है? Job work is a supply of service. Job work is a supply of service. Treatment of process on another person good is always a supply of service, schedule 2 में बोला गया है। यस सर। अब ये जो प्रिंसिपल है ये क्या करेगा, ये पहले गुड्स खरीदेगा। ये जब गुड्स खरीदेगा, चाहे इनपुट खरीदे या कैपिटल गुड्स खरीदे, सेक्शन नंबर 19 बोलता है आप आईटीसी ले लीजिए, अगर आप गुड्स भेज रहे हो Job Work के लिए तो भी ले लीजिए। तो सर उसके बाद सेक्शन नंबर 143 आता है जो बोलता है कि जब आप गुड्स भेज रहे हो, भेजने को हम सप्लाई नहीं मानेंगे, भेजने को हम सप्लाई नहीं मानेंगे, आप बस सेक्शन नंबर 143 के प्रोसीजर को फॉलो कीजिएगा। सेक्शन नंबर 143 बोलता है कि सर आप जब गुड्स खरीद के लाए हो, सेक्शन नंबर 19 बोला आईटीसी ले लिया, अब जब आप गुड्स भेज रहे हो तो भेजोगे जब Job work करने के लिए, तो sending the goods for job work is not a supply, it is not a supply. और यहां बोला गया आपको बस अटैच करना है दो डिलीवरी चालान। ये जो डिलीवरी चालान आप अटैच करोगे, क्यों करोगे? क्योंकि ये सेल नहीं है, या ये जब गुड्स भेज रहे हो, भेजने को सेल नहीं बोला जाएगा या सप्लाई नहीं बोला जाएगा। अगर सप्लाई नहीं है तो टैक्स इनवॉइस रेज नहीं करोगे, डिलीवरी चालान रेज करोगे, प्लस एक इंटीमेशन देना पड़ेगा गवर्नमेंट को कि क्या क्या गुड्स भेजे थे, क्या क्या गुड्स वापस आ गए, ठीक है sir. Plus e way bill attach करना पड़ेगा क्योंकि रास्ते में ऑफिसर रोकने वाला है, चेक करने वाला है, ठीक है सर। डिलीवरी चालान जो है, डिलीवरी चालान एज पर रूल नंबर 45 रेज किया जाता है इन जॉब वर्क, लेकिन उसका जो कंटेंट होता है that is same as the rule number 55 वाला डिलीवरी चालान, ठीक है सर। और ये जो इंटीमेशन है ये पहले जाता था क्वार्टरली, जीएसटी आईटीसी 04 आपको क्वार्टरली फाइल करना पड़ता था, कितने गुड्स भेजे, कितने गुड्स वापस आ गए, कितने गुड्स आपने जॉब वर्कर को भेजे, कितने गुड्स आपको जॉब वर्कर से वापस आ गए, उसके लिए उसके लिए इन्होंने बोला था जीएसटी आईटीसी 04 आपको फाइल करना पड़ेगा, ठीक है सर। अब ये जो जीएसटी आईटीसी 04 था ये क्वार्टरली फाइल करना पड़ता था। अब इन्होंने क्या किया है, कंप्लायंस बर्डन कम करने के लिए इसको हाफ ईयरली या इसको हाफ ईयरली या एनुअली कर दिया है। यही मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर। ये जीएसटी आईटीसी 04 जो था ये क्वार्टरली था पहले, अब ये इंटीमेशन कि कितना गुड्स भेजा, कितना वापस आ गया, कितने एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर के पास चले गए, तो उसके लिए इन्होंने आईटीसी 04 का फ्रीक्वेंसी को कम कर दिया है। बोला आप क्वार्टरली फाइल करने की जरूरत नहीं है, आप इसको फाइल कर लीजिए हाफ ईयरली या annually based on your turnover. अगर आपका टर्नओवर अप टू 5 करोड़ है तो सर आपको एनुअली फाइल करना है बाय ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल। एक बार साल खत्म हो गया, जितने गुड्स भेजे, जितने गुड्स वापस आ गए, सारा का डिटेल्स आईटीसी 04 में बाय ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल दे देना। उसके बाद बोला है कि सर अगर आपका टर्नओवर ग्रेटर देन 5 करोड़ है तो सर आपको half yearly April to September and October to March आपको फाइल करना है। बेसिकली अप्रैल टू सितंबर का by twenty fifth of October, October to March तक का बाय ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल आपको फाइल करना पड़ेगा जीएसटी आईटीसी 04। कंप्लायंस बर्डन कम कर दिया गया है, ठीक है सर। तो जब एक आदमी भेज रहा है गुड्स तो सर वो लगाएगा डिलीवरी चालान, प्लस वो एक इंटीमेशन देगा ऑनलाइन में, जो जीएसटी आईटीसी 04 होगा वो देगा। क्वार्टरली था, अब एनुअली और हाफ ईयरली कर दिया है, प्लस ई वे बिल भी अटैच करेगा क्योंकि मूवमेंट हो रहा है गुड्स का तो रास्ते में रोका जाएगा, इसलिए देना पड़ेगा e way bill. E way bill intrastate movement जब value of supply greater than 50,000 होता है तब देते हैं। इंटरस्टेट मूवमेंट, इंटरस्टेट मूवमेंट पे e way bill sir, interstate movement अगर जॉब वर्क के, के लिए कर रहे हो तो ई वे बिल मैंडेटरी होता है, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब जब आपने गुड्स जॉब वर्कर को भेज दी है, जॉब वर्कर, जॉब वर्कर जो है वो या तो रजिस्टर्ड हो सकता है अगर जॉब वर्कर का टर्नओवर ग्रेटर देन 20 लाख या 10 लाख जो भी है applicable to his state. Sir अगर उसका टर्नओवर क्रॉस कर गया है तो उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, अदरवाइज वो अनरजिस्टर्ड रहेगा जब उसका turnover less than equal to, uh, 20 lakh और 10 लाख होगा। ठीक है सर, अब ये जॉब वर्कर के पास जब गुड्स आ गया, जॉब वर्कर को गुड्स का ट्रीटमेंट और प्रोसेस जो भी है कर करा के वापस भेज देना है गुड्स को। सर कितने दिनों में वापस भेज देना है? वापस भेज देना है विद इन 1 ईयर और 3 ईयर। अगर इनपुट्स गए थे, इनपुट्स में जॉब वर्क करके वापस भेज दीजिए within 1 year plus extended time limit जो कमिश्नर दे सकता है। और अगर कैपिटल गुड्स है तो कैपिटल गुड्स को रिटर्न कर देना है विद इन 3 इयर्स और further extended period of 2 year जो कमिश्नर दे सकता है। तो bring back the goods within 1 year और 3 years in case of capital goods. और जब वापस आएगा तो क्योंकि आपने भेजने के समय 2 कॉपी ऑफ डिलीवरी चालान भेजा था, वापस आ जाएगा अलॉन्ग विथ 1 कॉपी। और सर ये जो एक्सटेंशन है 1 ईयर और 2 इयर्स का, ये कौन दे सकता है? 1 year in case of input, 2 years in case of capital goods दिया जा सकता है बाय द कमिश्नर। ठीक है सर। सर क्या ऐसा हो सकता है मैं इसको बोलूं कि आप एक काम कीजिए, आप बिल तो मेरे को दे दीजिए, आप बिल मेरे को दे दीजिए और मैं आईटीसी ले लूंगा, और आप एक काम कीजिए गुड्स यहां भेज दीजिए और जॉब वर्कर को। यस बाबा, ऐसा हो सकता है। आप बिल ले लीजिए अपने सप्लायर से, गुड्स डायरेक्टली भेजा दीजिए अपने जॉब वर्कर को। जॉब वर्कर के बाद जब गुड्स मिल गए, मान लिया जाएगा कि आपने गुड्स रिसीव कर लिए हैं और आप क्रेडिट ले सकते हो। Bill to ship to model possible है। ठीक है सर, तो यही बोला गया है इनपुट्स और capital goods send directly to the job worker. Yes बाबा, डायरेक्टली भी जा सकते हैं। उस केस में आपको बस एक कॉपी ऑफ इनवॉइस अटैच करना है। तो सर कैसे जाएगा, ये बोल रहे हैं कॉपी ऑफ इनवॉइस अटैच कर दीजिएगा, जॉब वर्कर का नाम और एड्रेस इन द कंसाइनी डाल दीजिएगा, प्लस जो डिलीवरी चालान आपको भेजना था, डिलीवरी चालान रजिस्टर्ड पर्सन बनाएगा और आप बना के इसको डायरेक्टली भेज दीजिएगा and send directly to the job worker. ठीक है सर, एक बात बताइए, अगर गुड्स इंपोर्ट हुए हैं क्या वो जॉब वर्कर के पास डायरेक्टली जा सकते हैं? यस बाबा, आप गुड्स इंपोर्ट कर लीजिए, इंपोर्ट करके भी आप डायरेक्टली भेज सकते हो, मतलब जो कस्टम पोर्ट है वहां से गुड्स डायरेक्टली चले जाएंगे जॉब वर्कर के पास। If imported goods send directly job worker, बस एक बात का ध्यान रखिएगा, move with copy of bill of entry plus delivery challan जो है ये आप डायरेक्टली इसको भेज दीजिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुन लीजिए मेरा बात। सर मैंने गुड्स भेजे जॉब वर्कर को, भेजना सप्लाई नहीं था, लेकिन अगर मैं 3 साल में नहीं लेके आया, देखिए इधर क्या बोला है, if you don't receive the goods back, जो इनपुट है वो 3 साल में वापस ले आएगा, जो इनपुट है उसको आप 1 साल में वापस ले आएगा, कैपिटल गुड्स को 3 साल में वापस ले आएगा प्लस एक्सटेंडेड टाइम पीरियड। अगर नहीं लाए तो सर जिस दिन इसको भेजा था, भेजा था उसके 1 साल में, उसके 3 साल में अगर कैपिटल गुड्स वापस नहीं आए तो sir it will be deemed, देख लीजिए, if not receive back within 1 year और 3 ईयर, जब आपने भेजा था या डायरेक्टली जब रिसीव हुआ था उसके 1 साल या 3 साल में अगर वापस नहीं आए तो sir it will be deemed as a supply. जब भेजा था वो मान लिया जाएगा कि वो भेजा नहीं था, बेचा था। तो ये बोल रहे हैं when inputs and capital goods were same, Sent out, principal to raise the invoice and declare in a GSTR 1 and pay the GST along with interest at the rate of 18%. Sir सुन लीजिए, मैंने गुड्स भेजे जॉब वर्कर को, अगर जॉब वर्कर ने जॉब वर्कर के within 1 year capital goods within 3 years दे दिए तो वेरी गुड। अगर विद इन 1 ईयर या 3 इयर्स कैपिटल गुड्स नहीं दिए तो जब भेजा था उसको गुड्स तो मान लिया जाएगा भेजा नहीं था बेचा था, एंड हेंस मेरे को आज इनवॉइस रेज करना पड़ेगा, लेकिन गुड्स तो मैंने 1 साल पहले या 3 साल पहले बेच दिए थे, तो भेजे थे मतलब बेचे थे, तो सर इसलिए मेरे को जीएसटी विद इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुन लीजिए, ये जो receive back within 1 year और 3 इयर्स का टाइम लिमिट है ये एप्लीकेबल नहीं होता। किसके लिए एप्लीकेबल नहीं होता? Mould, dies, jigs, fixture, tool, mould, dies वगैरह जो होते हैं उनके लिए कोई 1 ईयर 3 इयर्स का क्या टाइम लिमिट एप्लीकेबल नहीं होता है। आप 3 साल में वापस नहीं लाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सप्लाई नहीं मानना पड़ेगा। मोल्ड, डाइज, जिग्स, फिक्सचर्स का केस में ध्यान रखिएगा। ठीक है सर, अब सुन लीजिए, अब जॉब वर्कर के पास मेरे गुड्स रेडी हो गए हैं। सर मेरे को एक ऑर्डर आ गया, समझ लीजिए मैं हूं प्रिंसिपल, मेरे को एक ऑर्डर आ गया एक बायर से जो जॉब वर्कर के पास है। तो याद रखिएगा आप जॉब वर्कर के प्रेमाइसेस डायरेक्टली भी भेज सकते हो, मतलब यहां से गुड्स आपको वापस लाने की जरूरत नहीं है, वहीं से भी आप बेच सकते हो, डायरेक्ट सप्लाई कर सकते हो। 1 ईयर का टाइम लिमिट है फॉर द इनपुट्स, 1 ईयर में वापस ले आइए, आप बेच दीजिए। 3 इयर्स में कैपिटल गुड्स वो वापस ले आइए, उधर से ही बेच दीजिए। तो ये बोल रहे हैं प्रिंसिपल इनवॉइस बनाएगा, अरे मेरा सेल है मैं इनवॉइस बनाऊंगा, बस गुड्स यहां से यहां चले जाएगा। तो सर मैं जब इनवॉइस बनाऊंगा ये टर्नओवर भी किसमें आएगा, मेरे ही टर्नओवर में आएगा। ठीक है sir, always include in the aggregate turnover of the principal. Sir लेकिन ये जो डायरेक्ट सप्लाई का मामला है ना कि यहां से आप डायरेक्टली सप्लाई कर सकते हो, ये तभी कर सकते हो जब जॉब वर्कर या तो रजिस्टर्ड है या आपने डिक्लेयर किया है जॉब वर्कर का प्रेमाइसिस को as additional place of business. अब जब additional place of business declare करते हो तो with in the same state ही कर सकते हो। अगर जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में है या तो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है तो उसके प्रेमाइसिस सप्लाई कर पाओगे, अगर जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में है और वो रजिस्टर्ड नहीं है तो बेटा गुड्स वापस लाओ और फिर सप्लाई करो, क्योंकि आप जॉब वर्कर के प्रेमाइसिस तभी सप्लाई कर सकते हो या तो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड हो या एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस आपने उसके प्रेमाइसिस को डिक्लेयर किया है। Done. If job worker is registered, it is possible to directly supply from job worker place of business, या अगर जॉब वर्कर अनरजिस्टर्ड है तो principal to declare job worker का place as his additional place of business. एक एक्सेप्शन है कि सर अगर जॉब वर्कर ऐसे गुड्स पे काम कर रहा है जो नोटिफाइड बाय द कमिश्नर है तो उस केस में आपको जॉब वर्कर के प्रेमाइस को additional place of business declare करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। If goods are notified by the commissioner then उस केस में additional place of business declare करने की भी जरूरत नहीं है।
सर एक बात बताइए, इनवॉइस ये रेस करके इसको दे रहा है, time of supply, value of supply, place of supply किसके हैंड्स में देखे जाएंगे? बाबा प्रिंसिपल के हैंड्स में ही देखे जाएंगे। Time of supply, value of supply, place of supply in the hands of the principal. Sir एक क्वेश्चन है, बच्चे पूछ लेते हैं कि सर अगर सेम स्टेट में है तो additional place of business declare कर सकते हैं, दूसरे स्टेट में तो क्या हुआ? अगर दूसरे स्टेट में है तो प्रिंसिपल जॉब वर्कर का प्रेमाइस को additional place of business declare नहीं कर सकता। गुड्स को वापस लाओ, वापस लाने के बाद वापस लाने के बाद आप सप्लाई कर सकते हो, वहां से डायरेक्टली सप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि वहां additional place of business declare करने का ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में है। If job worker is in different state, declaring additional place of business is not possible. Hence either job worker should take registration और bring the goods back and then supply. Sir क्या एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर को गुड्स जा सकता है? यस बाबा, एक जॉब वर्कर से आप गुड्स दूसरे जॉब वर्कर को भेज दीजिएगा। One job worker to another job worker to another job worker is possible. Delivery चालान कौन बनाएगा? या तो ये जॉब वर्कर बनाएगा या प्रिंसिपल डिलीवरी चालान बनाएगा। Sir alternatively old delivery challan can also be endorse, मतलब ये क्या कर सकता है, एंडोर्स करके जो पुराना डिलीवरी चालान है उसी के पीछे लिख देगा कि मैं सारा यूनिट भेज रहा हूं इस जॉब वर्कर को, और पुराने जॉब पुराने डिलीवरी चालान के बेसिस पे भी मूवमेंट हो सकता है। सर अगर पीस मील में गुड्स जा रहा है, मतलब मैंने इसको हजार यूनिट भेजा था, इसने जॉब वर्कर के पहले सौ यूनिट भेजे, उसके बाद सौ यूनिट भेजे, उसके बाद सौ यूनिट भेजे, in that scenario piece meal का केस में याद रखिएगा कि सर नया डिलीवरी चालान ही चाहिए, पुराने डिलीवरी चालान को एंडोर्स नहीं किया जा सकता। ठीक है सर। सर इस जॉब वर्कर के पास गुड्स आ गए, ओके एक बात बताइए सर, आपने या तो जॉब वर्कर के प्रेमाइस से डायरेक्टली सप्लाई कर दिया अपने कस्टमर को, क्या आप जॉब वर्कर के प्रेमाइस से, वन मिनट, क्या आप जॉब वर्कर के प्रेमाइस से एक्सपोर्ट कर सकते हो? यस बाबा, सेम ध्यान रखिएगा, आप जॉब वर्कर के प्रेमाइस से एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, ये सप्लाई प्रिंसिपल का माना जाएगा। एलयूटी, बॉन्ड या आईजीएसटी जो पे करेगा वो प्रिंसिपल ही करेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुन लीजिए सर, ये जॉब वर्कर के पास गुड्स आ गए, आपने आपने यहां एक बायर ढूंढ लिया है, क्या आप इधर से डायरेक्टली सप्लाई कर सकते हो? यस बाबा, सेम पॉइंट है, डायरेक्टली सप्लाई भी कर सकते हो। माना जाएगा कि वो प्रिंसिपल का सप्लाई है। सर जॉब वर्कर के प्रेमाइस से आप डायरेक्टली जब सप्लाई कर रहे हो, या तो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड होना चाहिए या इसका प्रेमाइस को आपको additional place of business declare करना पड़ेगा। Same point. सर क्या मैं यहां से एक्सपोर्ट भी कर सकता हूं? यस बाबा, एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। एक्सपोर्ट किसका माना जाएगा? प्रिंसिपल का माना जाएगा। प्रिंसिपल एलयूटी देगा या प्रिंसिपल आईजीएसटी पे करेगा। कैसे करोगे एक्सपोर्ट? जब एक्सपोर्ट कर रहे हो या तो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड होना चाहिए या जॉब वर्कर का प्रेमाइस को आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस। ठीक है सर, यहां तक पॉइंट क्लियर है।
और एक बात ध्यान रखिएगा, अगर जॉब वर्कर का प्रेमाइस से आप चाहो तो जो वेस्ट एंड स्क्रैप है वहीं से डायरेक्टली बेच सकते हो। बोलता है सर अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है, वेस्ट और स्क्रैप अगर बेच रहे हो जॉब वर्कर के प्रेमाइस से, ध्यान रखिएगा अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है तो जॉब वर्कर जीएसटी दे देगा वेस्ट एंड स्क्रैप पे। अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप एज ए प्रिंसिपल आपको जीएसटी देना पड़ेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। Note, in case of waste और scrap no need to declare job worker premises as additional place of business. ठीक है सर। सर एक बात बताइए, अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है, उसने जो आपका जॉब वर्क करने के लिए, समझ लीजिए मैंने कुछ गुड्स भेजे उसको जॉब वर्क करने के लिए, उसके लिए उसने कुछ मटेरियल वगैरह खरीदे, क्या उसको इनपुट मिलेगा? अरे जॉब वर्कर अगर रजिस्टर्ड है तो वो जब मेरे को सर्विस दे रहा है, वो जब मेरे को सर्विस दे रहा है तो उस पर जीएसटी चार्ज करेगा। अकॉर्डिंगली वो जो भी खरीदेगा उसका इनपुट तो उसे मिलेगा ही, क्योंकि वो अगर रजिस्टर्ड है तो इनपुट मिलेगा। If job worker is registered, he shall be eligible for input of inputs, input services and capital goods used by him in supplying of job work services. Yes sir, ये पॉइंट क्लियर है। यहां हमारा चैप्टर ऑफ जॉब वर्क खत्म होता है। छोटा सा चैप्टर था ये, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सर मेरे को लगता है कि एग्जाम में क्या-क्या पूछ लेते हैं। पहला बात तो ये इंटीमेशन के बारे में पूछ लेंगे, सेकेंडली मोल्ड डाइज के बारे में बोल देंगे कि सर जॉब वर्कर के प्रीमाइस में रेड हुआ, वहां मिल गए, वहां मिल गए कैपिटल गुड्स जो थे मोल्ड डाइज वगैरह। अरे मोल्ड डाइज वगैरह के केस में कोई टाइम लिमिट अप्लाई नहीं होता, ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे sir time limit to get the goods back क्या होता है, 1 ईयर और 3 इयर्स होता है। एक्सटेंड क्या किया जा सकता है, कमिश्नर 1 ईयर इनपुट का केस में एक्सटेंड कर सकता है, कैपिटल गुड्स के केस में 2 साल एक्सटेंड कर सकता है। सर वेस्ट और स्क्रैप जब बेचते हो तो उसके रिलेटेड क्या प्रोविजंस होते हैं, याद रखिएगा ये। सर उसके बाद ये पूछ सकते हैं कि सर अगर गुड्स वापस नहीं आए जॉब वर्कर प्रेमाइस से तो क्या होगा, अगर विद इन 1 ईयर या 3 इयर्स वापस नहीं आए तो उसको सप्लाई मान लिया जाएगा एंड अकॉर्डिंगली आपको जीएसटी विद इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। यस सर, यहां हमारा चैप्टर ऑफ जॉब वर्क खत्म होता है। बी ग्रेडेड चैप्टर है, 2 से 4 मार्क मेरे को लगता है पूछ ही लेना चाहिए इस बार। Right everyone, I close my discussion on job work over here. Question answers करना मत भूलिएगा। डन सर, पॉइंट क्लियर है।